Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, ये जो आप हिंदुस्तान का न्यूज़ आर्टिकल देख रहे हैं, इसमें लिखा है इन दो medical छात्रों की दोबारा होगी NEET की परीक्षा, Bombay High court ने दिया आदेश, जाने वजह। तो ये आर्टिकल मैं आपको पढ़कर सुना देता हूँ। ये Bombay High court का निर्देश है। नेशनल एलिजिबिलिटी कम एंट्रेंस यानी NEET की परीक्षा आयोजन पिछले महीने 12 सितंबर 2021 को हुआ था। इसी दौरान निरीक्षक की असावधानी के कारण सोलापुर जिले के दो medical उम्मीदवारों को मिसमैचिंग टेक्स्ट बुकलेट और आंसर सीट मिले थे। ऐसे में Bombay High court ने बुधवार को एनटीए इन दो medical उम्मीदवारों के लिए NEET परीक्षा आयोजित करने का निर्देश दिया है। न्यायमूर्ति आर डी धानुका और न्यायमूर्ति अभय आहूजा की खंडपीठ ने एनटीए को याचिकाकर्ताओं वैष्णवी भोपाले और अभिषेक कापसे के लिए फिर से परीक्षा आयोजित करने और दो सप्ताह में उनके परिणाम घोषित करने के निर्देश दिए हैं। हाईकोर्ट ने एनटीए को याचिकाकर्ताओं को री एग्जामिनेशन की तारीख और एग्जामिनेशन सेंटर की जानकारी 48 घंटे से पहले देने को कहा है। तो ये इस प्रकार का मामला है। तो इसमें 12 सितंबर को जो एग्ज़ाम हुई थी सोलापुर के श्री स्वामीनारायण गुरुकुल इंटरनेशनल स्कूल में जो एग्ज़ाम हुई थी, तो उनमें इन दो बच्चों के साथ में गड़बड़ी हुई है। उसी के चलते Bombay High court ने इन दोनों स्टूडेंट की दोबारा से NEET की एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने का निर्देश दिया है। उम्मीदवारों का कहना है कि पर्यवेक्षकों ने टेक्स्ट बुकलेट और ओमार सीट को मिला दिया। ऐसे में दोनों उम्मीदवारों की बेमेल टेक्स्ट बुकलेट और ओमार सीट मिली। वैष्णवी को कोड फोर की टेक्स्ट बुकलेट और कोड पी फोर की आंसर बुकलेट मिली, जबकि अभिषेक को कोड पी फोर की टेक्स्ट बुकलेट और कोड फोर की ओमार बुकलेट मिली थी। तो जैसे ही उम्मीदवारों के इसके बारे में जानकारी मिली, उन्होंने तुरंत निरीक्षकों को इस बात की जानकारी दी, लेकिन उनकी नहीं सुनी और चुप करवा दिया। ये सब बातें दोनों उम्मीदवारों की याचिका में कही गई है। तो ये इस प्रकार का मामला है। ये भी बताया गया है कि उम्मीदवारों ने निरीक्षक को कई बार बताने की कोशिश की थी। उन्होंने निरीक्षक को समझाया था कि टेक्स्ट बुकलेट और ओमार सीट अलग होने के कारण उनकी परीक्षा की चेकिंग सही तरीके से नहीं होगी। उन्होंने कहा कि पर्यवेक्षकों के सभी छात्रों को दी गई सभी बुकलेट्स पर कोड चेक किया, लेकिन गलती को सुधारा नहीं।
हालांकि एनटीए ने अपने वकील के माध्यम से हाई कोर्ट को सूचित किया कि वह याचिकाकर्ताओं की समस्या का समाधान खोजने में असमर्थ था, जिससे हाई कोर्ट ने एनटीए को आदेश दिया कि वह याचिकाकर्ताओं की फिर से NEET की एग्ज़ाम का आयोजन करें। तो इन दोनों स्टूडेंट्स की NEET की एग्ज़ाम दोबारा से होगी। एनटीए इनको इन्फॉर्म करेगा कि ये कब एग्ज़ाम होगी, क्या इनका एग्ज़ाम सेंटर होगा। तो अभी हमें देखना होगा कि रिजल्ट इनके एग्ज़ाम के बाद आता है या फिर एनटीए इनका एग्ज़ाम बाद में कंडक्ट करवाता है या फिर रिजल्ट पहले डिक्लेयर कर देता है। यह अभी वेटिंग के लिए है। तो देखते हैं आगे क्या होता है, जैसे भी होगा आपको इन्फॉर्म कर देंगे। मिलते हैं नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
मैं तो मेरे को पकड़।